नमस्कार, मैं आरती Radio ADDA से और आज कुछ खास में हमारे साथ हैं एक बहुत ही खास मेहमान। वो कहते हैं ना कि मंजिल दूर और सफर बहुत है, छोटी सी जिंदगी और फिक्र बहुत है, मार डालती ये दुनिया कब का उसे, पर खुदा की दुआओं में असर बहुत है। सच में अगर उस खुदा की दुआ होना तो बहुत कुछ हो सकता है। एक ऐसी ही छोटी सी बच्ची जो जब सिर्फ माह भर की थी तब उसके पिताजी ने कुछ ऐसा किया कि शायद उसकी जिंदगी ना बचे, लेकिन वो कहते हैं ना कि जाको राखे साइयां मार सके ना कोई, और यहाँ ये अ, चरितार्थ होता है कि जाको राखे माइयां मार सके ना कोई। सच में उनकी माँ ही थी, उनका साहस था कि आज वो बच्ची जिंदा हैं और एक अच्छे मुकाम को हासिल कर रही हैं। एक अच्छी अ, एक अच्छी नसीहत दी है उनकी माँ ने उसे। और आज कुछ खास में आज है हमारे साथ एक बहुत ही प्यारी सी बच्ची जिनका नाम है NIYATI CHETRANSH। Thank you NIYATI CHETRANSH हमारे साथ आने के लिए। Radio ADDA आपका बहुत बहुत स्वागत करता है।
Thank you.
कैसे हो बेटा आप?
मैं ठीक हूँ।
जी आ, बेटा मैंने जैसे आपके बारे में मैंने बहुत कुछ सुना है, लेकिन मैं ये चाहूंगी कि आप हमारी ऑडियंस को अपने बारे में खुद कुछ बताएं।
अम, अ, मेरा नाम NIYATI CHETRANSH है। मैं ग्यारह साल की हूँ और मैं Arvachin Bharati Bhavan senior secondary school Vivek Vihar में पढ़ती हूँ और मैं सेवेंथ क्लास में हूँ। अ, मेरे को अ, Piano और बहुत सारे अलग अलग इंस्ट्रूमेंट बजाने अ, का बहुत शौक है। अम, अ, अ, Piano और इंस्ट्रूमेंट्स के अलावा अ, मेरे को animation करना भी अच्छा लगता
हम्म। आ, मैंने सुना है बेटा आप एक नहीं, दो नहीं, तीन नहीं, चार नहीं, आप बहुत सारे इंस्ट्रूमेंट्स बजा लेती हैं। तो कौन कौन से इंस्ट्रूमेंट्स आप बजा लेती हैं, उनका आप नाम बता सकते हैं हम सबको?
है। I can I can play twenty two instruments.
हम्म, गुड।
उनमें Piano, Melodica, ukulele, guitar, harmonium, tabla, Kehon, drum, maracas, खंजरी, Lazium, और भी बहुत सारे।
हम्म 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 हम्म, okay. हम्म हम्म हम्म। बहुत बहुत अच्छी बात है। और बेटा मुझे तो मुझे तो इतने सारे इंस्ट्रूमेंट्स के नाम ही नहीं पता, एंड अ, अभी तुमसे ही जानने को मिला। एंड सबसे इम्पोर्टेंट कि इसमें कोई ना कोई तो आपको इंस्पायर करता है ये सब करने के लिए। तो आपको म्यूजिक की तरफ जो आपका ये लगाव है वो कैसे हुआ, मतलब किसने आपको इंस्पायर किया कि आपका इतना ज्यादा म्यूजिक के तरफ लगाव रहा कि आपने इतने सारे इंस्ट्रूमेंट्स इतनी छोटी सी उम्र में सीख लिए?
अ, जब मैं थ्री इयर्स की थी अ, तब मैं अपने मामा के घर गई थी। तो अ, वो भी म्यूजिक कंपोजर है, तो वो नाइट में प्रैक्टिस कर रहे थे।
हम्म। हम्म।
अ, मैं गई, वो कोई ट्यून बजा रहे थे और अ, मैंने कहा मामा मैं भी बजाऊँगी और मतलब अ, तब मैं छोटी थी तो अच्छे से तो नहीं, बट ऑलमोस्ट मैंने उस ट्यून को एग्जैक्ट बजा दिया था।
हम्म।
अ, तो मेरे नाना जी ने कहा अ, कि अ, मेरी मम्मी को कहा कि मुझे म्यूजिक क्लासेस में डालना चाहिए।
ओके। हम्म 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 हम्म। तो जैसे आप इतने सारे इंस्ट्रूमेंट्स बजा लेती हैं, तो स्कूल में भी इतने सारे कॉम्पिटिशन्स होते होंगे, उनमें भी आप पार्टिसिपेट जरूर करती होंगी।
जी।
तो टीचर से आपको स्पेशल ट्रीटमेंट मिलता होगा इसके लिए, आई थिंक आपको।
अ, नहीं, अ, इतना भी नहीं, जैसे क्लास में बहुत सारे बच्चे होते हैं तो अ, टीचर का ध्यान भी नहीं दे पाती।
जी। अरे नहीं, ऐसे कैसे? अगर आप मेरी क्लास की स्टूडेंट होती तो मैं तो आपको बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंस देती। सच में आप बहुत प्यारी हैं और बहुत प्यारी प्यारी बातें करती हैं। और एक और बड़ी अच्छी बात मैंने आपके बारे में सुनी है कि लॉकडाउन के टाइम पे जब आप Piano के साथ बहुत कुछ अच्छा सा एक्सपेरिमेंट करी थी, बहुत सारे गाने आपने रेडी किए थे, और अ, क्या वो था, वो मुझे थोड़ा सा बताएँगे हम सबको, क्या किया था आपने Piano के साथ एक्सपेरिमेंट?
तो जब लॉकडाउन का टाइम था तो अ, कोई बाहर निकल नहीं सकता था, सब लोग अपने अ, घर पे परेशान से बोर हो रहे थे।
हम्म हम्म
अ, तो मैंने सोचा अपनी बालकनी से ही अपनी सोसाइटी के लोगों को एंटरटेन कर सकते हैं।
हम्म हम्म
तो अ, मैंने कुछ सॉन्ग्स प्रिपेयर, अपना Piano बजाया और अ, लोगों को एंटरटेन किया, जि, अ, जिससे उनको थोड़ा मजा आया, अ, थोड़ा चीयर अप हो गया।
हम्म हम्म। ओके। वाओ, ग्रेट। मतलब लॉकडाउन में जहाँ सब अपना अपना कुछ ना कुछ किरदार निभा रहे थे, एक छोटी सी बच्ची ने भी अपने गाने से और अपने Piano से सबका मनोरंजन किया। बहुत अच्छी बात है बेटा, बहुत अच्छी बात। और मुझे लगता है कि ये सब आपकी मम्मा है जो उनकी ये दुआओं का असर है, उनकी मेहनत है जो आप इतना अच्छा कर रही हैं और लोग उस चीज़ को पसंद कर रहे हैं। अच्छा, एक चीज़ और, आपकी पसंदीदा कोई भी ऐसे अ, खाने की कोई चीज़ बताएँ या कोई ऐसी चीज़ जिससे जो आपको बिल्कुल पसंद नहीं है।
अ, जो अ, अच्छा लगता है, लाइक इंडियन इंडियन में आई लाइक कचौड़ी तो अ, छोले भटूरे।
हम्म। हम्म। ओ my गॉड, छोले भटूरे, ठीक है, ओके, गुड। और
And I don't like करेला।
करेला, हाँ वो तो मुझे भी बिल्कुल पसंद नहीं है। एंड चलिए ठीक है, लाइक हो गया, डिसलाइक भी हो गया। इसके साथ अभी जैसे आप म्यूजिक के लिए इतना सीरियस हैं, तो म्यूजिक को लेकर आपने इसके लिए कुछ शिक्षा ली है, कहीं से ट्रेनिंग ले रही हैं, और क्या-क्या आपने इस पे अभी तक किया है म्यूजिक को लेकर, आप बताएँ।
जी अ, मैं फाइव इयर्स की थी अ, जब मेरी मम्मा ने मेरे को Trinity College ऑफ London में डाला।
Okay, great.
अ, Chanakyapuri में उसका कॉलेज है। अ, तो वीक में थ्री डेज डायरेक्टली स्कूल के बाद घर नहीं आते, वहीं पे ही हम अ, जाते हैं अपनी क्लासेस के लिए।
हम्म। जी।
फोर्टी मिनट्स की एक क्लास होती है और उसके अंदर अ, हमें Piano सिखाया
बाप रे, और कितने साल का कोर्स है बेटा ये जो Piano का आप कर रहे हैं?
जाता है। ये नाइन इयर्स का कोर्स है। अ,
ओ my God.
अ, इसके अंदर अलग अलग ग्रेड्स होते हैं, इनिशियल, फर्स्ट, सेकंड, ऐसे ए, एक ग्रेड्स हैं। अ, तो अभी मैं sixth grade में हूँ।
वाह, ग्रेट। और ऐसे ही आप आगे बढ़ते रहें और म्यूजिक की शिक्षा को अच्छे से लें ताकि हम भी आपको एक बड़े मुकाम पर देख सकें। हमें भी खुशी होगी कि हाँ, हमने NIYATI का इंटरव्यू लिया था। एंड NIYATI, मैंने सुना है कि आप इंडियन आइडल के स्टेज तक गई थी, तो कुछ बताएँ, अपना एक्सपीरियंस शेयर करें हमसे, कैसे हुआ ये सब और क्या आपका एक्सपीरियंस रहा, किन से आप मिली?
अ, वहाँ का बहुत अच्छा एक्सपीरियंस था। अ, मेरे को फर्स्ट टाइम देखने को मिला कि शूटिंग कैसे होती है, बड़े बड़े सेट्स कैसे होते हैं।
जी।
अ, वहाँ पे मैं नेहा कक्कड़ मैम से मिली।
हम्म, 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 हम्म। हाँ, मैंने आपकी पिक देखी थी उनके साथ, बहुत प्यारी लग रही थी आप, बहुत छोटी भी थी उस समय आप।
अ, अ,
जी।
और मैं अ, हिमेश सर से मिली और अ, आयुष्मान खुराना जी से मिली।
हम्म। ग्रेट। और, अ, आपने वहाँ पे कुछ, अ, मतलब, अ, कुछ शो किया था या फिर आपको एज अ गेस्ट वहाँ पे इनवाइट किया गया था?
तो एज अ गेस्ट इनवाइट किया गया।
गुड, मतलब आप इतनी छोटी सी उम्र में एज अ गेस्ट भी चलेंगे इंडियन आइडल में, ग्रेट। और अच्छा, आपकी क्या-क्या अभी तक अचीवमेंट्स रही हैं म्यूजिक को लेकर बेटा, आपने क्या-क्या हासिल किया है, आपको क्या अवार्ड मिले हैं? बल्कि मैंने सुना है कि आपने तो इसमें एक नेशनल रिकॉर्ड भी बनाया, उसके बारे में भी कुछ बताएँ।
अ, मेरे को इंडिया बुक ऑफ रिकॉर्ड्स में अ, मैंने एक रिकॉर्ड बनाया है। मैंने नेशनल एंथम से फिफ्टीन इंस्ट्रूमेंट्स से नेशनल एंथम बजाया था।
हम्म। ग्रेट। और इसका टाइमिंग भी था आई थिंक 15 सेकेंड, अ, या 65 seconds, I am not correct, आप बता सकते हैं? आई थिंक 65 सेकेंड्स था, मैंने आपके नेशनल रिकॉर्ड में अ, देखा था। ग्रेट, तो आपने 65 सेकेंड्स में 15 इंस्ट्रूमेंट के साथ नेशनल एंथम बजाया। ग्रेट, ग्रेट अचीवमेंट बेटा, बहुत अच्छे। और ऐसे ही आप अचीव करते रहें और आपके मिशन में लगे रहें, क्योंकि कहते हैं ना कि करत करत अभ्यास के जड़मती होत सुजाता। आप अभ्यास करते करते मुझे लगता है कि एक ऐसे मुकाम पर चली जाएँगी और, अ, हमें भी बड़ी खुशी होगी, ताकि, अ, आपकी मम्मा की जो मेहनत है वो सफल हो, जो भी उन्होंने सोचा है आपके लिए, जो सपने उन्होंने आपके लिए सजाए हैं वो सारे पूरे हों। अच्छा बेटा, अ, बहुत सारे बच्चे हैं आपकी उम्र में, तो बच्चे ये सब आई थिंक आपने तो इतना बड़ा मुकाम हासिल कर लिया है। नहीं तो आपकी उम्र के बच्चे आज भी कार्टून देखते हैं, टीवी में ज़्यादा टाइम स्पेंड करते हैं, मोबाइल पे रहते हैं। तो आप क्या मैसेज देना चाहेंगे ऐसे बच्चों को? और I think बहुत सारे पेरेंट्स भी हैं जो आपको सुन रहे हैं, तो आप कुछ मैसेज देना चाहती हैं सबको?
जी, जैसे मैं छोटी थी मेरी मम्मा ने मेरे को एक टॉय Piano ला के दिया। उसको वो उस टाइम मेरा फेवरेट इंस्ट्रूमेंट था।
ओके।
तो मैं बच्चों को कहना चाहती हूँ कि वो ऐसी अपने अंदर की हॉबीज को ट्राई करें, उन पे मेहनत करें, जिससे वो आपका पैशन भी बन सकती है।
बिल्कुल। बिल्कुल बेटा, बहुत अच्छी बात की आपने कि अगर आपके अंदर कोई हॉबी है, अगर आपके अंदर कोई खासियत है और अगर आप उसको निरंतर अभ्यास करेंगे, बचपन से उसके पीछे लगे रहेंगे, तो सच में एक दिन आप उस मुकाम पर ज़रूर पहुंचेंगे कि वही हॉबी आपका भविष्य बन जाएगी और एक दिन आप सबका नाम रोशन करेंगे। और बेटा आप बहुत सारे instruments बजाती हैं, तो कोई एक instruments हमारे ऑडियंस को आप सुनाएंगी?
जी, मैं Piano सुनाना चाहूँगी।
जी बिल्कुल, हम बिल्कुल रेडी हैं, हम बहुत ज़्यादा एक्साइटेड हैं, हमारे सामने NIYATI क्या करने वाली हैं अपने म्यूजिक को लेकर।
जैसे अभी ट्वेंटी टू जनवरी को राम मंदिर बनने वाला है, तो उस मैं राम जी का एक भजन गाना चाहूँगी।
हम्म। बिल्कुल, हाँ हाँ हाँ। जी बहुत अच्छी बात है बेटा, बता बजाइए आप।
मेरी चौखट पे चलती आज जाओ
मेरे भगवान आए हैं। वाह, ग्रेट ग्रेट NIYATI, आप बहुत होशियार हैं, बहुत प्यारी हैं, बहुत टैलेंटेड हैं और मुझे लगता है संगीत आपकी रग रग में बसा है। आपने बहुत अच्छे से Piano को हैंडल किया और उसके साथ आपने बहुत प्यारा गीत गाया। बेटा बहुत प्यारे बच्चे हैं और मैं तो ये कहूँगी कि तुम्हें लगता है कि तुम्हारी उड़ान कम है और हमें लगता है कि तुम्हारे लिए आसमान कम है।
सच में मेरी दुआएँ हैं कि इसी तरह से ऐसे ही उड़ान भरो, ऐसे ही तुम्हारे पंख इस खुले आसमान को छूते रहें, ये आसमान भी कम पड़ जाए, ऐसे कामयाबी तुम हासिल करो और एक बहुत बड़ी म्यूजिक डायरेक्टर बनो, अपनी मम्मा के सारे सपने पूरे करो। हमारी दुआएँ आपके साथ हैं। बहुत सारा प्यार Radio ADDA की तरफ से बेटा, बहुत अच्छा लगा आपसे बातें करके और ऐसे ही अच्छे अच्छे काम करो और आगे बढ़ो, अपनी मम्मा का नाम रोशन करो, क्योंकि जिंदगी में उन्होंने आपके लिए बहुत स्ट्रगल किया है। और मेरा मैसेज है सारे पेरेंट्स के लिए, सारे बच्चों के लिए कि NIYATI CHETRANSH जैसी बच्ची बने और उनकी माँ जैसी हर माँ हो, तो शायद बच्चे का हर सपना पूरा हो। आप सभी को मेरी शुभकामनाएँ। और, अ, NIYATI, बहुत सारा प्यार आपको Radio ADDA की तरफ से बेटा। ऐसे ही मुस्कुराते रहो, हंसते रहो और अपनी मंजिल तक पहुंच जाओ। ठीक है बेटा, बहुत सारा प्यार आपको Radio ADDA की तरफ से। Thank you बेटा, हमारे साथ बने रहने के लिए, इतनी सारी प्यारी प्यारी बातें करने के लिए, अपने सारे एक्सपीरियंस जो आपने किया अभी तक, इतनी छोटी सी उम्र में आपने बहुत कुछ हासिल कर लिया बेटा। और अभी ये मंजिल जो है वो बहुत, अ, दूर है, लेकिन मुझे लगता है कि इसी तरह से आप प्रयास करते रहोगे तो बहुत जल्दी अपने मुकाम तक पहुंच जाओगे। Thank you बेटा, thank you so much, और बहुत सारा प्यार Radio ADDA की तरफ से।
Thank you.